Tarun मेरे साथ हैं, इनकी एनजीओ का नाम है Ek Zaria.
हमारी टीम रोज़ शाम को जीएमसी बख्शीनगर मेडिकल कॉलेज के बाहर सात से नौ बजे बैठती है, वहाँ पे लोगों का दुख सुनती है। हमारे पास रोज़ नए पेशेंट आते हैं, कैंसर के, किडनी के, कुछ भी। आज से आठ दस साल पहले ये बीमारियों के कभी नाम सुने ही नहीं थे कि ऐसी इतनी बड़ी बड़ी बीमारियाँ भी लोगों को, बच्चों को खासकर लगती है। तो वो हमें लास्ट में ज़्यादा नहीं तो पाँच लाख रुपया चाहिए होता है, जो हमने मेडिसिन का जो भी मतलब हमारा क्रेडिट बना होता है वो हमने देना ही देना होता है। कि हालात इतने ख़राब होते हैं, आज तक हमने पहले मूवी सीरियल में ही देखते थे कि किसी की माँ हॉस्पिटल में है और बेटा दर बदर खज्जल हो रहा है कि मेरी माँ के इलाज के लिए भीख मांग रहा है कि पैसे दे दो।
बिल्कुल बिल्कुल।
पर ये चीज़ें जब हम वहाँ पे देखते हैं ना कि भैया रोंगटे खड़े हो जाते हैं।
तो guys welcome to another episode of the Unscripted Podcast और आज मेरे साथ Jammu के एक महान हस्ती जुड़ चुके हैं, काफी ज्यादा मदद जो है वो लोगों की करते हैं। Tarun मेरे साथ हैं, इनकी एनजीओ का नाम है Ek Zaria. Tarun, स्वागत है आपका मेरे शो पे, कैसे हैं आप?
बहुत बहुत बढ़िया, आप बताओ।
और काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं हमारे दोस्त लोग जो बैठे हैं यहाँ पे, ये भी आपके साथ अभी परसों ही मेरे को देखिए मैंने एक वीडियो में कहा ये कहाँ घूम रहे हैं, इनके पास तो कोई काम कुम है नहीं, ये कहाँ एनजीओ के चक्कर में पड़ गया है ना।
हाँ जी, हाँ जी,
तो कब से शुरुआत हुई, कैसे कनेक्ट हुआ और कैसे एनजीओ जो है आपने ज्वाइन करी?
बस शुक्र है माता रानी का कि उन्होंने हमें इस लायक समझा, इस सेवा के साथ जोड़ा। ये आज से छः सात साल पहले हम अनमोल क्वात्रा जी की वीडियो देखते जो लुधियाना में इस एनजीओ के फाउंडर है और वो वहाँ पे एनजीओ चलाते हैं, तो उनकी वीडियोस देखते थे। और बचपन से ही एक शौक़ था सेवा करना का कि घर वाले भी इस लाइन में जुड़े हुए थे।
अच्छा।
घर वाले भी मतलब कोई आ जाता था जैसे ही तो उनको भी मतलब जो भी जुड़ता था तो वो दे देते थे, हेल्प करते थे।
हेल्प।
तो मैं उनको बोलता था कि क्यों दे देते हो आप, क्या पता कौन है। तो आगे से कहते थे क्या पता कि माता रानी या ऊपर वाला भगवान ना हमारी परीक्षा ले रहा हो कि भगवान के रूप में ना ये आए हों। तो बस वहीं से ही ये चीज़ के साथ जुड़े थे कि स्कूल में, जैसे मैं आर्मी स्कूल पढ़ा हूँ तो स्कूल में जाता था, ट्यूशन जाना, तो अगर जेब में दस रुपये होते थे उस टाइम, छोटे होते थे, तो क्या पता कोई मिलता था उसको कोई कोई चीज़ लेके मैं दे देता था। तो बस यही से ही चलता रहा, सिलसिला चलता रहा। पढ़ने में भी मैं <laughs> ऐसे ही था, पढ़ने में भी। तो जब भी कुछ ऐसी बात आती थी मैं
बट भाई पढ़ने में हम भी ऐसे ही थे, लेकिन जो ऐसे ही होते हैं वही मेरे को लगता है कहीं बैठे हैं आज तो
बैक बेंचर्स थे, हम पीछे बैठते थे। तो जब कभी स्कूल में कुछ होता था, जैसे कोई जैसे हाउस होते हैं, हाउस मीटिंग होती है, जैसे हाउस की बारी आती है कि आज इस हाउस का प्रोग्राम है, इन्होंने स्टेज में ये बोलना है, तो उस दिन हम छुट्टी मार लेते थे या बंक कर लेते थे हम <laughs> कि हमारी टर्न ना आ जाए।
यार हमारी बारी नहीं आज है ना
तो बस जब ह्यूमैनिटी की बात आती थी तो फिर बड़ा खून खुलता था कि जब इंसानियत की बात आती थी। तो बस जब से अनमोल क्वात्रा जी की वीडियो देखना स्टार्ट किया था तो दिमाग में यही था कि ये चीज़ हमने इस आइडिया को हम Jammu में लेके आएंगे कि जैसे कि हमारी एनजीओ का कोई अकाउंट नंबर नहीं है।
करनी है। अच्छा, अकाउंट नंबर नहीं?
नहीं नहीं नहीं, हम जैसे किसी ने हेल्प करनी हो, हम क्या करते हैं डोनर्स को, जैसे हमारी टीम रोज़ शाम को जीएमसी बख्शीनगर मेडिकल कॉलेज के बाहर सात से नौ बजे बैठती है, वहाँ पे लोगों का दुख सुनती है।
अच्छा, रोज़?
बिल्कुल।
क्या बात है।
जैसे जिसने मेडिसिन की जिसको नीड हो, टेस्ट कराने हो, जो इधर से पेशेंट रेफ़र हुए होते हैं, तो हम उनको अपनी एनजीओ जो पंजाब में चल रही है, चंडीगढ़, जलंधर, अमृतसर वगैरह, वहाँ पे रेफ़र करते थे।
अच्छा।
तो उनके साथ जुड़े हुए थे हम, तो बस उन्हीं की वीडियोस देख के हमने इधर स्टार्ट कर दी कि हम इधर भी ये काम चलाना ही चलाना, जो मर्जी हो जाए। तो हमने इधर स्टार्ट की, फिर हमारा अनमोल क्वात्रा जी के साथ टाई अप हुआ, उनके साथ कांटेक्ट हुआ, फिर उन्होंने हमें लुधियाना बुलाया, तो ऑफिशियली फिर हम उस दिन के से उनके साथ जुड़ गए थे।
तो फिर अभी क्या क्या फ़िलहाल जो है रोज़ जीएमसी में आप जा रहे हो, किस तरह की जो है हेल्प लोगों की करनी कर रहे हो?
हमारे पास रोज़ नए पेशेंट आते हैं हमारे।
अच्छा, रोज़ नए पेशेंट।
बिल्कुल, कैंसर के, किडनी के, कुछ भी। आज से आठ दस साल पहले ये बीमारियों के कभी नाम सुने ही नहीं थे कि ऐसी इतनी बड़ी बड़ी बीमारियाँ भी लोगों को, बच्चों को खासकर लगती है।
हम्म।
तो वहाँ हमारी टीम रोज़ बैठती है शाम को, रोज़ शाम को बैठना वहाँ पे।
अच्छा, रोज़ बैठ।
जैसे पेशेंट्स आएंगे, हम पहले तो उनको वेरिफिकेशन करते हैं उनकी पहले पूरी, कि फाइनेंशियली उसको नीड है भी कि नहीं, क्योंकि हर तरह के।
मेरे को लगता है रोकूंगा बीच में, कहीं कभी फ्रॉड केसेस भी आते होंगे, क्योंकि शैतानी दिमाग लोगों का है, वो देखते होंगे कि यार पैसा मिल रहा है कहीं ना कहीं से, स्मार्ट वर्क करते हैं ना लोग, तो वो ऐसा केस आए कभी?
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बड़ी बार ऐसा केस आता है, कई बार कि अगर दस पेशेंट हमारे पास वहाँ पे बैठे हुए हैं एट प्रेजेंट है, उसमें दस में से दो तीन ऐसे होंगे वो ग्रीडी होंगे, उनको कोई ज़रूरत नहीं होगी। अब कई बार एक बार हमारे पास पेशेंट आया, उन्होंने बोला कि हमारे घर का कोई मेंबर है, उसको ना किडनी प्रॉब्लम है।
अच्छा।
मैंने कहा ठीक है, फ़ोन हाथ में लिया हुआ, आईफोन लिया हुआ। तो उसके बाद वो आए थे, दरअसल वो सफारी लेके आए हुए थे, गाड़ी लेके।
अब तो किडनी बेच के आईफोन ले रहे हैं।
तो वो आए हुए थे सफारी लेके, तो मेरे टीम मेंबर कहते भैया गाड़ी लेके आया। मैंने कहा यार मैंने तो देखा ही नहीं, मैं कैसे मान लूँ। तो उनका क्या हुआ, गलती से फ़ोन रह गया, मुझे पता भी नहीं था कि आईफोन उन्हीं का ही पड़ा हुआ। गलती से क्या हुआ, तीन चार फ़ोन पड़े हुए थे, उनका भी बातों करते करते वहाँ पे फ़ोन रह गया। हमने उनको ये बोला कि पहले वेरिफिकेशन होगी, अगर हमें जेन्युइन लगा तो आपकी हेल्प कराएंगे हम।
हाँ।
फ़ोन रह गया, तो मैंने कहा ये किसका फ़ोन पड़ा हुआ? कहते भैया उन्हीं का ही पड़ा हुआ है। कहते देखना आप गाड़ी <laughs> गाड़ी गाड़ी लेके वापस आएंगे, देख देना आपको मिल जाएगी गाड़ी। जैसे आए वो आगे उतरे, सफारी से उतरा बंदा, देखा सफारी लेके आया होगा, फ़ोन पकड़ा चल चले।
बट फिर ऐसे केसेस में लगता है कहीं ना कहीं मुश्किल रहता होगा फिल्टर करना है ना कि यार सच्ची में ज़रूरत है या फिर ऐसी ग्रीडी आपने कहा कहीं वो।
हम कई बार उनको आजमाते भी हैं कि बोलते हैं जैसे कोई फ़ोन लेके आया होगा कि गाड़ी लेके आया, मैंने कहा गाड़ी बेच दो अपनी, और उसके बाद जो पैसे बचेंगे जो ट्रीटमेंट के लिए लगेंगे वो हमारी एनजीओ की तरफ से हो जाएगा। तो अगला बंदा डर जाता है, कहता नहीं ये कैसे बेच दूँ, ये कर दूँ, कि बड़े ऐसे आते हैं। पहले टीम बैठती है शाम को, जैसे भी कोई भी केस आएगा, जैसे कहीं का जहाँ का मर्जी जम्मू कश्मीर का केस होगा, उसको हम पूरी तरह से वेरीफाई करते
अच्छा। तो कुछ मिनिमम आपने रखा है कि, कि इतने पैसों का जो केस है वही हम लोग लेंगे, क्योंकि जैसे बाकी ऑर्गेनाइजेशन उन्होंने मेडिकल के लिए जैसे वो एजुकेशन के लिए अलग जो फंड्स हैं वो रख देते हैं कि मेडिकल के लिए जैसे दस लाख के ही केस लेंगे हम, कि दस लाख से ज़्यादा तो है वो नहीं ले पाएंगे। तो आपने कोई मिनिमम बजट बजटिंग करी होती है कि
हमने ये रखा होता है, जैसे कोई पेशेंट आएगा ना, अगर उसका किसी ने डॉक्टर ने बोला हुआ है इसके दो लाख रुपया लगना है, जैसे कई बार केस वायरल भी हुए होते हैं ना, सोशल मीडिया की तरफ से वायरल हुए हो,
हमारे मोहिंदर जी हैं काफ़ी काफ़ी केस वायरल करवा रहे हैं आज।
तो जैसे केस वायरल हुआ होता है, क्या पता उसको नीड हो दस हज़ार की, केस वायरल के चक्कर में दस लाख रुपया पंद्रह लाख रुपया उसके अकाउंट में आ जाएगा।
अच्छा।
पर वो किसी की भी नीयत बदल सकती है। सपोज मैं हूँ, मुझे दस हज़ार की नीड है ना, तो कहीं ना कहीं मेरे अकाउंट वायरल हुआ, बैकग्राउंड म्यूजिक, इमोशनल वीडियोस लोग देखे, हर आजकल इमोशनल बाहर जितने भी एन आर आई रहते हैं कि इमोशनल है, वो थोड़े अटैच है अपनी इंडिया को लेके, जम्मू को लेके, है ना।
वो हाँ।
तो वो वीडियोस देखते हैं, उसके चक्कर में कोई किसी से नहीं पूछता कि तूने कितने डाले, कितने अकाउंट में आए, क्या नहीं प्रोसेस। तो किसी की भी समझ लो मेरे अकाउंट में तो पाँच लाख आया, जिसने कभी दस हज़ार नहीं देखा तो उसकी नीयत तो बदलेगी बदलेगी। तो जैसे हमारे पास केस आता है, पहले हम उसका पूरा गाइड करते हैं कि जो एक मोदी सरकार की तरफ से एक जन औषधि कार्ड बना हुआ है, हाँ, पहले हम उसका पूरा फ़ायदा लेते हैं कि पूरा गाइड करते हैं।
जन औषधि का हाँ बिल्कुल।
अगर किसी ने बोला होगा कि इनका दो लाख का ट्रीटमेंट होना है, तो हम क्या करते हैं, अपनी जैसे पंजाब की टीमें हैं, हमारी पीजीआई चंडीगढ़ की टीमें हैं, वहाँ पे हमारा मोहित भाई बैठता है, तो हम क्या करते हैं उनसे कॉन्टैक्ट करते हैं कि ये ये ट्रीटमेंट है, इसकी जहाँ टांग टूटी है, या इसके रॉड पड़नी है, या किडनी ख़राब है, तो इसका क्या प्रोसेस होगा, पूरा गाइड करके पेशेंट को। और उसके बाद जो हमारी तरफ से फाइनेंशियली हेल्प होगी डोनर्स की तरफ से, क्योंकि रोज़ वहाँ पे बीस पेशेंट होंगे और डोनर की ये नहीं पता होता कि किसकी कितनी मतलब कि डोनेशन है, किसी की दस हज़ार होगी, पाँच हज़ार होगी, बीस हज़ार होगी। हमने दस के दस पेशेंट देखना है, ये नहीं है कि एक पेशेंट को दे दिया बाकियों को रहने दिया।
अच्छा इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करने हैं आपने बांटने हैं ना प्रॉपर
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जिसको जितनी नीड हो, और किसी को मेडिसिन की नीड है उसको मेडिसिन प्रोवाइड करानी है, किसी ने टेस्ट करवाने, किसी ने एमआरआई करवाना है, उसी हिसाब से हम करते हैं कि हर इंसान उम्मीद लेके आया हुआ है, तो हर इंसान मुसीबत में है, तो हमने सबकी हेल्प करनी होती है।
हम्म।
कई पेशेंट तो हमने अडॉप्ट किए हुए हैं कि पाँच पाँच साल से जिसकी मेडिसिन लगनी है, कई ऐसे पेशेंट हैं जिनकी हर महीने दस हज़ार बीस हज़ार की मेडिसिन जाती ही जाती है, तो वो हमें लास्ट में ज़्यादा नहीं तो पाँच लाख रुपया चाहिए होता है, जो हमने मेडिसिन का जो भी मतलब हमारा क्रेडिट बना होता है वो हमने देना ही देना होता
अच्छा। सही है। अच्छा अब अब घर वालों की तरफ आओगे यार पूरा शाम को आप जाते हो टाइम अपना डेडिकेट करते हो तो उनके साथ कैसे सेटिंग करी हुई है? वो डांटते नहीं है कि
है। डांटते पहले तो सारे रिलेटिव भी थे कि किस काम पे बढ़ गया, ये है वो है, पढ़ेगा कौन, काम कौन करेगा।
तो फिर काम वगैरह कर रहे हो?
बिल्कुल बिल्कुल, अपना छोटा मोटा काम है, बिजनेस है, वो भी चल रहा है। तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में ये था, घर वाले डांटते थे, सुननी भी पड़ती थी। कई बार ऐसा होता था कि जब मैंने स्टार्टिंग स्टार्टिंग में स्टार्ट किया था, बड़े जुड़े टीम मेंबर जुड़े, टूटे भी, कई बार रात को नींद भी नहीं आनी, कि ये होता था कि सुबह जैसे कोई पेशेंट आ जाएगा तो कैसे हेल्प होगी, क्योंकि नया नया स्टार्ट किया हुआ स्टार्टअप है कि कुछ भी चीज़ आपने नीयत साफ रख के मेहनत से करना हो ना, उसमें आती आती है कठिनाइयाँ, आती आती है।
कुछ भी हो सकता
तो रात को नींद भी नहीं आनी, कई बार ऐसा हो जाना रात को रोना भी, अगर कोई कल पेशेंट आ जाए आ जाएगा तो कैसे उसकी हेल्प कर पाऊँगा, कई बार रात को नींद भी नहीं आती थी। तो उसके बाद घर वाले भी डांटते थे, रिलेटिव्स ने भी बोलना कि क्या है ये है, छोड़ परे।
नहीं कर, फिर भी सुनते रहना, ये है, वो है तो मतलब यही चलता रहता था।
किन चक्करों में पड़ गया है।
अब कई बार जैसे टाइम हो जाए कि सात बजे निकलना ही होता है घर से, काम से आओ के निकलना ही होता है तो कई बार घर वाले खुद पापा कहते थे, डॉक्टर साहब कुले जाना तुसें?
<laughs> सही सही।
तुंदा टाइम हो गया, जाओ हून। तो मतलब अब ऐसा हो गया कि घर वालों को पता कि नहीं, अब इसने जाना ही जाना है।
बिल्कुल कहीं ना कहीं उनको ही पता कि यार पे, पेशेंट जो है डॉक्टरों से ज़्यादा आपको ट्रस्ट कर रहे हैं राइट?
बिल्कुल बिल्कुल।
अभी उनके मुंह से निकला है डॉक्टर साहब जाओ।
चलो डॉक्टरों को भी ना एक भगवान कहा जाता है ना। अब परसों की एक बात है कि हमारे जम्मू कश्मीर में कहीं ऐसे, चलो ऐसे डॉक्टर हैं, बड़े अच्छे डॉक्टर्स भी हैं जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, पूरा कोऑपरेट करते हैं कि Tarun ये चीज़ इधर नहीं होगी, ये चीज़ वहाँ से करा या ये टेस्ट वहाँ से कराया, वहाँ से सस्ता पड़ जाएगा।
अच्छा।
तो वो भी नहीं आगे होते कि हमारा सिस्टम ही वैसा कि क्या पता वो आगे हो जाए, क्या पता उनको वहाँ से निकालना दे।
एडमिनिस्ट्रेशन का डर सबको है।
तो एक ये चीज़ है, कहीं डॉक्टर इधर एक्सपेरिमेंट बड़ा करता है। परसों हमने पेशेंट को मजबूरन पीजीआई भेजना पड़ा कि हमारे जम्मू में ऐसा सिस्टम है ही नहीं है कि पेशेंट का ट्रीटमेंट अच्छे से हो पाए। किसी डॉक्टर ने एक्सपेरिमेंट किया था, उस दीदी की आंख में सुराख हो गया था, दो तीन ऑपरेशन किए, एक्सपेरिमेंट किया, जब एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल नहीं हुआ तो उसके छेद हो गया आंख में, फिर उनको मजबूरन कल हमें पीजीआई भेजना पड़ा, तो अब उनका वहाँ पे ट्रीटमेंट चल रहा है।
अच्छा और हो गया।
कि हालात इतने ख़राब होते हैं। आज तक हमने पहले मूवी सीरियल में ही देखते थे कि किसी की माँ हॉस्पिटल में है और बेटा दर बदर खज्जल हो रहा है कि मेरी माँ के इलाज के लिए भीख मांग रहा है कि पैसे दे दो।
और बिल्कुल बिल्कुल।
पर ये चीज़ें जब हम वहाँ पे देखते हैं ना कि भैया रोंगटे खड़े हो जाते हैं। एक दिन एक लड़का आया, मुझे लगा कोई जैसे उधर ना चिट्टे चुट्टे वाले नशे वाले बड़े घूमते रहते हैं, हॉस्पिटल के बाहर चोरियाँ बड़ी होती है। मैं सोचा कोई ऐसे आया होगा कि जहाँ पैसे की नीड होगी कि नशा करना है। भैया मैं अपना फ़ोन बेचना चाहता हूँ, मेरी माँ अंदर एडमिट है, मेरे पास एक रुपया भी नहीं है। पहले तो मुझे यकीन नहीं हुआ, मैंने लड़के को भेजा कि अंदर देखा कि इसकी माँ है भी है कि नहीं वहाँ पे एडमिट। मैंने उससे फ़ाइल मंगाई, जब मैंने देखा फ़ाइल भी है, माँ भी अंदर एडमिट है, उसके पास भैया पंद्रह सौ तक नहीं था टेस्ट करवाने के लिए, पंद्रह सौ। और वो बंदा अपनी माँ के लिए फ़ोन बेचने जा रहा था। मैंने उससे फ़ोन ले लिया, मैंने कहा ये ले पंद्रह सौ रुपया ले जा फ़ोन। वो बंदा तैयार हो गया था फ़ोन बेचने के लिए कि मुझे इतना हुआ कि अगर उसकी माँ है, भगवान ना करे कल को मेरी माँ होती, किसी की भी माँ होती, तो कैसा लगता कि हमारा ये सिस्टम है पंद्रह सौ रुपये के लिए अगला बंदा फ़ोन बेचने जा रहा है।
बिल्कुल यार।
कई बार तो मतलब कई ऐसे कपल्स आते हैं ना, कईयों ने क्या किया था अपने मतलब घर वालों के खिलाफ लव मैरिज की होती है। हमारे पास ऐसे पेशेंट भी आते हैं, प्रेग्नेंट लेडी है, ठीक है, तो बंदा आया हुआ है हेल्प मांगने और वो उस पर चिल्ला रही है कि भैया इस बंदे ने जब मैंने शादी नहीं की थी, इस बंदे ने बोला था मैं तेरे लिए सब कुछ कर लूँगा, मैं तेरे लिए जान देने के लिए भी तैयार हो जाऊँ, मैं तेरे लिए सब कुछ कर लूँगा। कि एक बीस बाईस साल की लड़की जिसने माँ बाप ने कोख से माँ ने जन्म दिया, एक माँ के लिए उसने एक लड़के के लिए प्यार के लिए उस बंद अपनी माँ बाप को छोड़ दिया एक प्यार के लिए, और वो बेला बंदा जो ऐसे कह देते हैं लड़के कह देते हैं आजकल का मतलब जनरेशन का खून बड़ा गर्म है कि मैं तेरे लिए कुछ भी कर लूँगा, ये कर लेंगे, भाग के शादी कर लेंगे।
ठीक कर लेंगे। कर लेंगे।
और उस बंदे के लिए एक डेढ़ सौ रुपया तक नहीं था उस लड़की का टेस्ट कराने के लिए। वो प्रेग्नेंट लेडी थी, वो हमारे पास आई, भीख मांग रही थी मेरे बच्चे को बचा लो, मेरी हेल्प कर दो, डेढ़ सौ रुपया तक नहीं था।
कि ऐसे भी आते हैं कई बार एक एक, एक लड़की आई हमारे पास आई, मदर फादर की डेथ हो गई थी और उसको कैंसर हो चुका था। पहले पता नहीं था कि उसको कैंसर, उसने टेस्ट वगैरह कराया, शादी के छः महीने बाद पता चला इसको कैंसर है। और उस बंदे ने लव मैरिज की थी, उस बंदे ने अपनी घरवाली को छोड़ दिया कि इसको कैंसर है। जब ये चीज़ें वहाँ पे देखते हैं कि ऐसे रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि ये चीज़ गंदगी, ऐसे ऐसे लोग भी दरिंदे लोग हैं इधर।
अच्छा कभी फनी कॉल्स भी आती होंगी यार।
बड़ी फनी कॉल्स आते हैं हमारे,
पता पता चल रहा है कि हाँ यार पैसे मिल रहे हैं फ्री के चलो ट्राई करते हैं क्योंकि हम भी कभी बचपन में कस्टमर केयर वालों को कॉल कर देते थे ना कुछ फिरकी लेने के लिए तो ऐसा कोई कोई इंसिडेंट
हम भी करते हैं। ये हमारा टीम मेंबर है, रात को दो बजे भी फ़ोन आएगा, दो बजे भी फ़ोन उठाएगा। कई बार फनी कॉल्स आती है कि एक लड़का था, भैया आपकी पुलिस स्टेशन में बात हुई है। इसने कहा हाँ क्या हुआ बताओ। भैया मेरी मैं गर्लफ्रेंड से है, मैं बड़ा प्यार करता हूँ <laughs> उससे, तो उसके घर वाले मान रहे नहीं, अगर बात भी है तो मेरे पे केस कर रहे हैं, तो आपको सिफारिश वगैरह करा दो। <laughs> ऐसे केसेस भी आते हैं कई बार।
सही सही। वेदर अपडेट के लिए। बारिश पड़ रही सब।
हाँ एक बार क्या आया था हमारे बारे, जब हमने जम्मू आना है शॉपिंग कर रहे हैं, कहीं बारिश वारिश तो नहीं पड़ रही है, हमने कहा नहीं पड़ रही है, आप आ जाओ कर लो जल्दी जल्दी शॉपिंग। <laughs> बड़े ऐसे फ़ोन कॉल्स आते हैं, फिर धमकियाँ भी आती हैं, थ्रेट भी आते हैं, मारना है, ये करना है।
सही सही सही। अच्छा धमकी भी
मैंने कहा ऐसे ही कई बार हमने क्या किया था, कोरोना टाइम में हमने लगाई हुई थी फ्री डेड बॉडीज़ की सेवा लगाई हुई थी एंबुलेंस की, जितनी भी डेड बॉडीज़ होंगी
क्यों? वो मैं मेंशन करना भूल गया कि कोरोना में काफ़ी अच्छा काम किया आपने।
बिल्कुल, तो वो हमने लगाई हुई थी, जो थे जो ठेकेदार थे इस चीज़ के, है ना, डेड बॉडीज़ के ठेकेदार थे, जिन्होंने फ्लैट रेट रखा हुआ था, है ना, डबल डबल रेट रखा हुआ था।
अच्छा डेड बॉडीज के। हाँ, सही।
तो वो फ़ोन कॉल्स कर रहे थे कि बड़े तुम ये कर रहे हो, हमारा काम बंद कर दिया, ये कर दिया, मैं तो ये ये कर लूँगा, वो कर लूँगा। मैंने कहा शाम को बैठता हूँ, जिसने कुछ करना तो आपको कर लो यार। मैंने कहा फ़ोन पे क्या करना है, तुम उधर ही आयो ना, शाम को सात से नौ बैठते हो, जिसने कुछ करना है मारना है तो आ जाओ, मार लो उधर आके।
सही सही। नहीं बहुत अच्छा काम कर रहे हो। अच्छा अब ज़्यादा ज़्यादा पूछूँगा कि क्या मोटिव है क्या मेन फोकस है आजकल चल रहा है और क्या सोचते हो कि आने वाले समय में कैसे काम है जो उसको चलाना है?
मेन फोकस अब यही है आगे आगे कि इस चीज़ को हमने जम्मू में, जैसे लुधियाना पंजाब में पूरे चल रही है एनजीओ, जम्मू में ये चाहता हूँ कि कोई भी बंदा बीमारी कारण, पैसे कारण, दवाई कारण नहीं मरे। एक इंसान ना एक टाइम दो टाइम खाने के बगैर सर्वाइव कर सकता है, पर एक मेडिसिन अगर डॉक्टर ने उसको लगा दी ना तो मेडिसिन के बिना वो सर्वाइव नहीं कर सकता।
बट मेरे को लगता है कहीं ना कहीं जो आप काम कर रहे हो वो एडमिनिस्ट्रेशन को करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल, हम एडमिनिस्ट्रेशन के साथ ही हैं। पीछे हमने पिछले साल हमें सर्दियों में पेशेंट के साथ रोड पे बैठना पड़ा, रोड पे।
अच्छा।
पहले तो हमने सोचा कि नहीं ये चीज़ कि हमने बंद कर देनी, चलानी नहीं है, फिर ये फिर मैं सोचता रहा, बाकियों ने भी कहा, घर वालों ने भी कहा कि घर वालों ने बड़ा सपोर्ट किया कि तू घर बैठ जाएगा, तेरा तो सर्कल चलता रहेगा, तो ये नहीं है कि तुझे खाना बंद हो जाएगा, ये हो जाएगा। पर वो जो एक उम्मीद लेके भद्रवाह, किश्तवाड़, डोडा से इतनी दूर दूर से पहाड़ी लोग आते हैं, तो घर बैठ जाएगा, उनका क्या होगा जो इतनी उम्मीद लेके आते हैं।
चल क्या है?
रोड पे भी बैठे हम कुर्सियाँ लगा के, एडमिनिस्ट्रेशन ने हमें वहाँ से उठा दिया कि सब कुछ अंदर से मिलता है, आप क्यों हेल्प करते हो? तो मैंने उनको यही सवाल किया, तो मेरे सवाल का जवाब किसी ने नहीं दिया कि मैंने कहा अगर सब कुछ अंदर से मिलता है तो लोग बाहर क्यों आते हैं फिर? अब मुझे बताओ, चलो एक आयुष्मान कार्ड बना, वो तब तक है जब तक पेशेंट अंदर एडमिट हो। अब छः साल हो गए इस लाइन में घुसे हुए, पता चल गया हुआ है कि कहाँ क्या होता है, कहाँ गैस का पत्ता जो सोलह रुपये का मिलता है और बाहर वही मेडिकल की शॉप में डेढ़ सौ, एक सौ अस्सी रुपये का बिकता है, सोलह रुपये का। कोई ऐसी मेडिसिन है, डॉक्टर क्यों साल्ट लिख के नहीं देता, डॉक्टर क्यों कंपनीज ब्रांड लिख के देता है? उसी ब्रांड उसी साल्ट की क्या पता जो हज़ार रुपये का पत्ता हो वही क्या पता पचास रुपये का मिले, तो वो क्यों चीज़ें इनको नहीं दिखती? तो हमें उठा दिया कि सब कुछ अंदर से मिलता। तो जब हमने बोला कि अगर अंदर से मिलता है बाहर क्यों लोग आते हैं, अगर मिलता है तो हमारे पास लोग आते हैं कि ऐसे पेशेंट है, अब घर बैठ के तो किसी का आयुष्मान कार्ड लगना नहीं। अगर डॉक्टर ने बोला है कि जब तक इसकी सांसें चल रही है इस पेशेंट ने पूरी उम्र दवाई खानी ही खानी है वो दस दस हज़ार की, तो वो बंदा जो डेली वेजर आगे वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, डेली वेजर उसकी घर वाली एक कैंसर से पीड़ित है, वो कहाँ से डेली वेजर दस हज़ार की दवाई खिला देगा अपनी घरवाली को? इधर एडमिनिस्ट्रेशन की बड़ी, मैं कह रहा हूँ बहुत बड़ी लापरवाही है, क्या वो एजुकेशन सिस्टम हो क्या वो मेडिकल सिस्टम हो। मैंने तो ये भी बड़ी बार कहा, अपने लाइव में भी कहा कि हमारा एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है अनमोल एनजीओ टीम जम्मू करके, ज़्यादा नहीं तो दो तीन लाख लाख लोग हमें देखते हैं कि हमारे व्यूज़ हैं। तो मैंने तो ये भी आज तक बोला कि अगर किसी को दिन की पचास हज़ार की नीड है मेडिसिन की, तो हमारी एनजीओ आगे हाजिर है आपकी हेल्प करने के लिए।
काफ़ी अच्छा काम आप कर रहे हो और हमारा न्योता जो है आपने स्वीकार किया आज अनस्क्रिप्टेड पॉडकास्ट में है। मैं चाहूँगा कि सरकार जो है वो थोड़ा सीरियस हो इस इशू को लेकर और अगले सेशन में कोशिश रही है ऐसी किसी इंटरेस्टेड इंटरेस्टिंग इंसान के साथ को मिलाने की। तब तक के लिए फॉलो कीजिए हमें, भाई को फॉलो कीजिए, अपना Instagram बता दो जहाँ पे ना फिर लोग देख के आपको कनेक्ट करें।
हमारा Instagram पे पेज है Ek Zaria Jammu करके, और अनमोल एनजीओ टीम जम्मू करके Facebook पे हमारा पेज है, वहाँ पे हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। जैसे
और भाई का पर्सनल नंबर दे दो आप।
हमारा अपना नंबर है, ऑफिशियल नंबर है जो double nine seven nine seven seven one seven zero zero one. आप इस नंबर पे आधी रात को जब मर्जी कॉल कर सकते हो। हमारी टीम रोज़ शाम को जीएमसी के बाहर बैठती है, चाहे कोई दिन त्यौहार हो, दिवाली हो, दशहरा हो, आंधी तूफान आ जाए, साल के तीन सौ पैंसठ दिन हमारी टीम बैठना ही बैठना है वहाँ पे, वहाँ पे टीम मिलेगी मिलेगी।
बैठना ही बैठना है।
जैसे हमारे पास पेशेंट आएंगे, आज आज पेशेंट की हेल्प करा दी, अगले दिन की टेंशन हो जाएगी कल कितने पेशेंट आएंगे और कैसे उनको मैनेज करना है। कि कई बार रात को जब डेड बॉडीज़ की सुनो ना कि रोना सुनो ना रात को, वो भी दिमाग में वो सोते हुए भी वही सीन चलता रहता, वही दिखता रहता, पूरा दिन यही चलता रहता दिमाग में।
सही, चलो ठीक है, भाई को कॉल करो, कोई भी मदद हो, बस ऐसे एक फिरकी लेने के लिए नहीं करना कि यार मेरी शादी करा दो, मेरे को पैसे दे दो। चलो भाई अपने स्टाइल में कट करवा दो, बोल दो कट।
बाकी ज़रूर सपोर्ट करें हमें, अगर किसी को ज़रूरत है, किसी के पास दवाई के लिए पैसे नहीं है तो हमारे साथ कांटेक्ट कर सकता है। जय माता दी।